नमस्कार दोस्तों, आपका अपना ही YouTube channel all from apply में स्वागत है। तो दोस्त, आप सबके लिए एक और जॉब अपडेट लेकर हाजिर हूं, जो कि Indian air force group X Y भर्ती 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो अगर आप भी इसमें अपना आवेदन करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो में बने रहे, मैं सारी जानकारी दूंगा कि आप अपना आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्त मैं सही और सटीक जानकारी प्राप्त करने के बाद ही वीडियो बनाकर आप तक लाता हूं। क्योंकि दोस्तों मैं भी एक कैंडिडेट हूं और फॉर्म खुद अप्लाई करता हूं, उसके बाद ही वीडियो बनाकर आप तक लाता हूं, जानकारी प्राप्त करने के बाद ही वीडियो बनाकर आप तक लाता हूं। तो दोस्त वीडियो में बने रहे, मैं एक एक जानकारी दूंगा कि आप अपना आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आपको रजिस्ट्रेशन 22 जनवरी 2021 से 7 फरवरी 2021 तक आप इसमें अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वहीं इसका एग्ज़ाम डेट भी जारी कर दिया गया है, जो 18 अप्रैल से 22 अप्रैल 2021 के बीच होने वाली है। वहीं आवेदन शुल्क इसमें ऑल कैटेगरी के लिए दो सौ पचास रुपया रखा गया है और आयु सीमा आपको 17 वर्ष से 21 वर्ष के बीच होना चाहिए, जो कि 16 जनवरी 2001 से 29 दिसंबर 2004 के बीच आपको डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। वही योग्यता की बात की जाए तो ग्रुप एक्स के लिए आपको इंटरमीडिएट पास 50 अंकों के साथ होना चाहिए, जिसमें मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश के साथ आपको पास होना चाहिए। वही ग्रुप वाई के लिए आपको इंटरमीडिएट और इसमें 50 अंकों के साथ आपको इंग्लिश, मैथ सारी विषय आपको इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। वही group Y medical assistant trade के लिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के साथ 50% और इंग्लिश में भी 50% आपको मार्क्स होना चाहिए। तो दोस्त आपकी मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए आपको हाइट ए बावन point five centimetre accepted air force auto tech के लिए और वही एयरफोर्स ट्रेड के लिए आपको 175 हाइट होना चाहिए और ऑटो टेक ट्रेड के लिए आपको पैंसठ हाइट होना चाहिए। वही मिनिमम रेंज एक्सपीरियंस मैंने चेस्ट आपको 80 से पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए और आपका वेट 55 केजी होना चाहिए। वही फिजिकल फिटनेस टेस्ट की बात की जाए यानी पी एफ टी की, तो आपको रनिंग सोलह सौ मीटर छः मिनट तीस सेकेंड में और दस पुशअप और दस सिटअप और बीस स्क्वाट माने उठक बैठक आपको लगाना है। तो दोस्त, और इसी प्रकार की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें, क्योंकि मैं सही और सटीक जानकारी ही आप तक लाता हूँ। अगर कोई भी दिक्कत हो दोस्तों तो मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं सारी जानकारी और सारी इन्फॉर्मेशन आपको सही दूंगा। आप मेरे पर विश्वास बनाए रहे, मैं सटीक और सही जानकारी देने का आपको भरपूर कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।